जोहार jharkhand, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने channel exam happy by jharkhand में। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के aaklan pariksha के इंपॉर्टेंट नोट्स और यहाँ पर पीडीएफ, जिसको देखिएगा यहाँ पर ट्रिकी हमने आपको बताया हुआ है। तो यदि आपको aaklan pariksha, जेटेट परीक्षा, सहायक आचार्य परीक्षा या किसी भी परीक्षा की आप तैयारी करते हैं तो आपको यहाँ पर डेली एनसीईआरटी का नोट्स और पीडीएफ दिया जाता है। तो आप हमारे कोर्स में यहाँ पर आकर के डेली एनसीईआरटी का नोट्स, पीडीएफ, ट्रिक सारा चीज़ चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये मंथली पेड करके आप हर महीना पाँच तारीख से पहले जुड़ सकते हैं, नहीं तो फिर उसकी कीमत हो जाती है तीन सौ रुपये। तो यदि आपको अच्छा लगता है तो दो सौ रुपये दे करके जुड़ जाएंगे, जिसमें आपको यह जो नोट्स देख रहे हैं वो आपके व्हाट्सएप पर डेली मिलते रहेगा और वीडियो भी मिलते रहेगा, जिससे जुड़ करके आप तैयारी करते रहेंगे और आपकी सौ प्रतिशत यहाँ पर सफलता सुनिश्चित हो जाती है यदि आप वीडियो और नोट्स को देख लेते हैं तो। तो जल्दी करेंगे और हमारा आप मोबाइल नंबर देख रहे हैं, उस मोबाइल नंबर से अब भी के अभी यहाँ पर फ़ोन लगाइए और जुड़ जाइए। तो चलिए देखते हैं दिल्ली सल्तनत में हुए प्रमुख वंश का नाम, उसका याद किस तरह से आप रखेंगे और उस पर आधारित प्रश्न किस प्रकार से आते हैं, उनका सारा चीज़ों का मेंशन हमने यहाँ पर किया हुआ है, तो आप सभी अवश्य देख लेंगे।
दोस्तों तो आज हम आपके लिए यहाँ पर देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रिक लेकर के आए हुए हैं और इस ट्रिक को यदि आप अच्छी तरह से समझ लेते हैं, देख लेते हैं, तो आपको हम बता देते हैं यहाँ से एक प्रश्न आपके पक्के एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए अब हम आपको बता दें दोस्तों, यदि आप यहाँ पर जो नोट्स देख रहे हैं, नोट्स बनाया हुआ ट्रिक्स का या एनसीईआरटी का कोई भी नोट्स पीडीएफ आपको चाहिए तो यहाँ पर आप डेली दो सौ रुपये मंथली कोर्स, ठीक है, डेली मंथ, जिस मंथ में आपको जुड़ना है उसके पाँच तारीख के अंदर आप जुड़ते हैं तो आपको दो सौ रुपये पर मंथ यहाँ पर कोर्स लगता है, जिसमें डेली आपको यहाँ पर नोट्स, पीडीएफ और वीडियो आपके व्हाट्सएप पर प्रोवाइड किया जाता है, जिससे आप यहाँ पर चाहे aaklan pariksha हो या जेटेट परीक्षा हो, सहायक आचार्य बहाली परीक्षा हो, सीटेट परीक्षा हो, सारे में आप यहाँ पर कंप्लीट कोर्स करके आप तैयारी में और अच्छे नंबर हंड्रेड परसेंट सफलता पाने के लिए आप हमारे यहाँ पर डेली एनसीईआरटी का नोट्स पीडीएफ को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसमें आपको यहाँ पर ट्रिक से लेकर के नोट्स से लेकर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सारे जो केवल परीक्षा में आए हुए हैं उन सभी की तैयारी करवाई जाती है। तो चलिए देखते हैं दिल्ली सल्तनत में प्रमुख वंश का जो नाम हुआ उसको हम ट्रिकी किस तरह से याद कर लें कि इस पर किसी भी प्रकार से प्रश्न आए तो हम बता सकते हैं कि प्रमुख वंश का नाम क्या क्या था। तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो प्रमुख वंश के लिए है आपका, तो वो यहाँ पर आप नाम देखेंगे क्या कुछ दिया हुआ है, तो आप देख लीजिएगा यहाँ पर जी के क्या लिखा हुआ है, जी के तुम्हारा शायद लो है, ठीक है, यही लिखा हुआ है, जी के तुम्हारा, जी के तुम्हारा शायद लो है, ठीक है, यही लिखा हुआ है। इसी पर आपको सारा प्रश्न बनने वाला है। तो चलिए देखते हैं
देखिए यहाँ पर जी के, ठीक है, जी के सब सबसे पहले लिख लीजिए। जी से हो गया गुलाम वंश ना, तो दिल्ली सल्तनत का प्रमुख वंश जो हो गया वो आपका गुलाम वंश हो। तो पूछता है कि दिल्ली सल्तनत पर जो यहाँ पर कब्जा हुआ, जो नींव डाला गया, उसमें सबसे पहले किस वंशों ने वहां पर शासन किया, तो वो थे आपके गुलाम वंश, ठीक है। अब देखिएगा गुलाम वंश हो गया, उसके बाद के है, तो के से क, इसके आगे वाला जस्ट अक्षर याद रखिएगा ख, तो के से यहाँ पर रखिएगा याद खिलजी वंश, ख वाला ना, क्या याद रखिएगा, ख वाला खिलजी वंश, क्या याद रखिएगा, खिलजी वंश। बात समझ गए। तो गुलाम वंश और के से हो गया ये खिलजी वंश। ओके, आगे देखिएगा तुम्हारा, तुम्हारा में देखिए तुम्हारा यही लिखा हुआ है ना, तुम्हारा, तो तुम्हारा में देखिए तू है ना, तू, ये तू से आप याद रख लीजिएगा तुगलक वंश, तू से क्या याद रख लीजिएगा, तुगलक वंश, ठीक है, तुम्हारा। अब शायद, शायद यही है शायद, तो शायद को याद रखेगा सैयद, शायद को क्या याद रखेगा, सैयद, क्योंकि वाक्य को सुटेबल रखने के लिए यहाँ पर शायद लिखा गया था। और बहुत कोई पूछ बोलते हैं कि अरे यार जी के तुम्हारा शायद लो है, बहुत ही अच्छी तरह से आप याद भी कर सकते हैं। तो सैयद वंश हो गया, क्या हो गया आपका, सैयद वंश। उसके बाद देखिए लो है लास्ट आपका लो, लो मने यहाँ पर लोदी, लो मने क्या है आपका, लोदी वंश है, ठीक है, लो मतलब लोदी वंश हो गया, वेरी गुड। अब यहाँ पर देखिए इसी का नोट्स भी बनाया हुआ है, आपको नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको डेली नोट्स भी मिल जाएगा इस तरह से यदि आप जुड़ जाते हैं तो। तो जी का मतलब देखिए गुलाम वंश, के का मतलब देखिए खिलजी वंश, तुम तो तुम्हारा में तू से तुगलक वंश, और शायद में सै से सैयद वंश, और लोदी में लो, लो से लोदी वंश। तो अब देखिए यहाँ पर पूछता है कि दिल्ली सल्तनत में हुए प्रमुख वंश का नाम के याद रखने का ट्रिक, यानी एक क्रम से है, ये एक क्रम से आगे पीछे नहीं है, आपको क्रम हमने बताया है, ठीक है। तो सबसे पहला कौन हुआ, गुलाम वंश, दूसरा कौन हुआ, खिलजी वंश, तीसरा कौन हुआ, तुगलक वंश, चौथा कौन हुआ, सैयद वंश, और पांचवा कौन हो गया, देखिए पांचवा, और जिसको हम लास्ट कहेंगे, ठीक है, पांचवा कौन हो गया, अंतिम वंश जिसको कहेंगे लोदी वंश। और लोदी वंश यहाँ पर हारने के बाद दिल्ली सल्तनत पर जो है कब्जा, वो आपका यहाँ पर किसका हो गया, मुगल शासकों का हो गया, ठीक है, मुगल शासकों का। तो आगे हम देखेंगे, आइए प्रश्न देखते हैं जो आया हुआ था। देखिए दिल्ली सल्तनत का प्रथम वंश कौन था, ठीक है, ये देख लीजिए यूपी टेट जी, ये देख लीजिए एमपी टेट और सीजी टेट, तीनों में आया हुआ है, ठीक है। तो अब तो आपको याद हो गया होगा ना कि दिल्ली सल्तनत का वंश याद रखने के लिए जी के तुम्हारा शायद लो ट्रिक है। कौन सा ट्रिक है, जी के तुम्हारा शायद लो ट्रिक है। तो जी से पहला है गुलाम वंश, ठीक है, तो ये राइट आंसर इसका ये हो जाएगा। अब देखिएगा दिल्ली सल्तनत का दूसरा वंश कौन था जी, दिल्ली सल्तनत का दूसरा वंश गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश या सैयद वंश। तो अभी आपने लिखा था जी के, तो जी से गुलाम वंश और के से हमने बोला था क को बढ़ा लीजिएगा ख, यानी खिलजी वंश, तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिएगा दिल्ली सल्तनत का तीसरा शासक कौन था? तो अभी आपने याद किया है जी के, तुम्हारा, तुम्हारा, तुम्हारा माने तीसरा, ठीक है। तो तीसरा शासक तू है, तू मतलब क्या होता है जी? तुगलक वंश हमने बताया था, और तुगलक वंश देखिए सी में है, यही इसका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। चलिए अगला देखिएगा, दिल्ली सल्तनत का चौथा शासक कौन था? दिल्ली सल्तनत का चौथा शासक कौन था? गुलाम वंश, तुगलक वंश, और देख लेंगे यहाँ खिलजी वंश या सैयद वंश, कौन सा था दिल्ली सल्तनत का चौथा शासक? एकदम याद रखिए, जी के तुम्हारा शायद, तो जी हो गया पहला, के हो गया दूसरा, तुम्हारा हो गया तीसरा, शायद, शायद का मतलब हमने बता दिया है सैयद वंश। क्या हुआ है? सैयद वंश। तो ये चौथा शासक जो हो गया वो आपका हो गया सैयद वंश। सैयद वंश देखिए किसमें है, तो डी नंबर ऑप्शन में आपका सैयद वंश यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। डी नंबर ऑप्शन में आपका देखिए सैयद वंश दिया हुआ है, राइट आंसर डी है आपका। चलिए अगला देखते हैं, दिल्ली सल्तनत का पांचवा और अंतिम शासक कौन था? गुलाम वंश, खिलजी वंश, लोधी वंश या सैयद वंश, ठीक है। याद है आपको ट्रिक, जी के तुम्हारा शायद लो है, ठीक है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और लो। लो से क्या होता है? लोधी वंश। पांचवा में लोधी है तो लोधी वंश हो गया, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो गया? सी हो गया, लोधी वंश। और ये अंतिम शासक था, अंतिम शासक था। इसका कुछ नोट्स आपको हमने लिख दिया। देखिए यहाँ पर, पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को हुआ, जिसमें लोधी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोधी के बीच हुआ, जिसमें इब्राहिम लोधी की हार हुई और बाबर विजयी हुआ। यानी पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुआ था, जिसमें बाबर इसमें क्या हुआ, विजयी हुआ और वहां पर लोधी वंश जो, जो दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था उसको पराजय करके उसने मुगल वंश की नींव दे डाली और मुगल साम्राज्य अब से चलने लगा। दिल्ली सल्तनत की यहाँ से समाप्ति हो गई। तो इस तरह से डेली नोट्स, पीडीएफ और ट्रिकी वीडियो और सारे नोट्स का वीडियो के लिए आप हमारे साथ आज ही सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये दे करके जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको सारा नोट्स ये जो है डेली आपको मिलते रहेगा। आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और परीक्षा में अच्छे अंक उठा सकते हैं और अपनी सफलता सुनिश्चित कर सकते हैं। तो आप इस तरह के चैनल से जरूर जुड़िए और जरूर नोट्स डेली प्राप्त करते हुए अपनी ज्ञान सीमा को बढ़ाइए, सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये में। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।